आज हम कक्षा ग्यारह का एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है पक्ष्माभ और कसाब। तो ये आपके बुक में एक कोशिकांग है, पक्ष्माभ व कसाब, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं cilia and flagella. Flagella देखो ये होते क्या हैं पक्ष्माभ और कसाब। तो हम कई सारे जीव देखते हैं पौधे में या जंतुओं में, तो कईयों के देखो उनके जैसे एक पैरामीशियम है तो उसके शरीर पर आपको छोटे छोटे इस तरह से शरीर के चारों ओर छोटे छोटे और संख्या में बहुत सारे इस तरह बाल जैसी या रोम जैसी संरचनाएं दिखती है। हम यूग्लीना की बात करें तो उसके अंदर एक बड़ा सा इस तरह सा एक पूंछ जैसी संरचना दिखती है, रोम जैसी संरचना। तो इस तरह के अपन उनके शरीर के चारों ओर जब रोम के समान कोई संरचना पाई जाती है किसी कोशिका के सतह पर, तो उनको हम पक्ष्माभ और कसाब कहते हैं। जो लंबा होता है और संख्या में कम होता है उसको तो हम कहते हैं कसाब। क्या कहेंगे? कसाब। और जो छोटे होंगे और बहुत ज़्यादा संख्या में होंगे उनको हम कहेंगे पक्ष्माभ। तो दोनों की आंतरिक संरचना है वो लगभग समान होती है, लेकिन इनमें कुछ फ़र्क है, जैसे लंबाई का या संख्या का या इनमें जो गति होती है वो इनमें थोड़ा सा अंतर है, तो वो अपन देख लेंगे। तो पहले तो इनकी परिभाषा देख लेते हैं। देखो कि पक्ष्माभ और कसाब क्या होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि कोशिकाओं की जो सतह होती है, कोशिकाओं की सतह पर पाए जाने वाले पाए जाने वाले रोमों, रोम हेयर्स के समान, रोम के समान तंतुनुमा संरचनाएं पाई जाती है। तंतुनुमा संरचनाएं पाई जाती है जिन्हें cilia या flagella कहते हैं, जिनको हम पक्ष्माभ या कसाब कहेंगे। देखो कोशिका की सतह पर, कोशिकाओं की सतह पर, जैसे कोशिका है मान लो ये एक कोशिका, ये भी एक कोशिका है, तो इसकी सतह पर ये रोम की जैसी संरचनाएं पाई जा रही है। तो ये दो संख्या में ज़्यादा होंगे या संख्या में एक दो ही होंगे। तो जो रोम के समान संरचनाएं हैं, तंतुनुमा संरचनाएं हैं फिलामेंट की तरह, तो उनको अपन cilia या flagella कहते हैं। ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? देखो इनका वितरण कहाँ कहाँ पर होता है, ये कहाँ कहाँ पर पाए जाएंगे। तो ये हमारे शैवालों पर आसानी से मिलेंगे। जो कवक होते हैं उनमें पाए जाते हैं, जो ब्रायोफाइट पादप होते हैं उनके अंदर पाए जाते हैं, जो फर्न होते हैं टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट उसके अंदर। इसके अलावा जो अनावर्त बीजी होते हैं, अनावर्त बीजी जिनको हम क्या कहते हैं, जिम्नोस्पर्म भी कहते हैं उनके। तो शैवाल है या कवक है या ब्रायोफाइट है या जो टेरिडोफाइट है या अनावर्त बीजी है, इन पादपों के जब युग्मक बनते हैं तो आपको ये आसानी से दिखाई देते हैं। तो इनके पादपों के युग्मकों में तथा जो एक कोशिकीय जंतु होते हैं, एक कोशिकीय जंतुओं में उपस्थित होते हैं ये। बहुकोशिकीय में तो नहीं मिलेंगे, लेकिन जैसे एक कोशिकीय है, ये पैरामीशियम है, ये युगलिना है, अमीबा में तो नहीं होते हैं, अमीबा में कूटपाद होते हैं, लेकिन जैसे ये पैरामीशियम है या युगलिना है तो उसमें ये आपको ये मिलेंगे। तो ये जो निम्न किस्म के जो पादप हैं, शैवाल, कवक, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, अनावर्त बीजी पादपों के युग्मकों में और एक कोश के जंतु में पाए जाते हैं। युग्मकों के मतलब ये युग्मक बनेंगे तो इनमें एक कसाब और पक्ष्माभ हो गए तो ये चलकर मादा युग्मक तक आसानी से पहुंच जाएंगे, इसलिए यहाँ पर ऐसा होता है। या जैसे मान लीजिए पानी में रहते हैं शैवाल, तो पानी में ये ज़रूर पाए जाएंगे पक्ष्माभ या कसाब, जो नर और मादा युग्मक को आपस में मिलन में मदद करेंगे, निषेचन में सहायक होंगे। लेकिन इसका भी एक अपवाद है कि किस किस के अंदर ये नहीं पाए जाते हैं। तो देखो, एक तो लाल शैवाल होते हैं, रेड एल्गी, लाल शैवाल, उनके अंदर आपको नहीं मिलेंगे। नील हरित शैवाल, नील हरित शैवाल जो कि प्रोक्रिएट होते हैं। एक स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा जो हरा शैवाल है, ग्रीन एल्गी, उसके अंदर भी नहीं देखे गए हैं। और एक अनावर्त बीज पौधा है पाइनस, है ना, ये भी जिम्नोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म पाइनस। तो इनमें और जो जितने भी आवर्त बीजी होते हैं, आवर्त बीजी में सीलिया व flagella नहीं पाए जाते। तो इनका ये कुछ इम्पोर्टेंट बिंदु है कि लाल शैवाल, नीलहरी शैवाल, स्पाइरोगायरा जो कि हरा शैवाल होता है, पाइनस होता है, बड़ा पौधा होता है अनावर्त बीजियों का उसमें, और आवर्त बीजी के अंदर सीलिया और flagella नहीं पाए जाते हैं। बात है कि इनकी उत्पत्ति कैसे होती है, उत्पत्ति या इनकी ओरिजिन कहाँ से होती है, ये कहाँ से बनते हैं। तो देखो, कोशिका द्रव के अंदर तारक काय होता है या तारक केंद्र होता है। तो जिनमें तारक कोशिका द्रव में एक संरचना धसी हुई रहती है, धसी हुई संरचना, कोशिका द्रव्य में दस, धसी हुई संरचना आधार, इसको कणिका या आधारिकाय भी कहते हैं, इसको आधारी कणिका या आधारिकाय। अंग्रेजी में कहते हैं इसको बेसल बॉडी से कोशिका द्रव्य में धसी हुई संरचना आधार कणिका या आधार का या बेसल बॉडी से उत्पत्ति होती है, उत्पत्ति होती है। तो क्या होती है, जो कोशिका झिल्ली होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, बिल्कुल उसके पास में एक आधार कणिका पाई जाती है सटकर। उस आधार कणिका से ये सूक्ष्म नलिकाएं निकलती है और ये flagella, जैसे ये कोशिका है तो यहाँ पर आधार कणिका है, तो इससे यहाँ पर ये सूक्ष्म नलिकाएं निकलती है और एक इस तरह का तंतुनुमा संरचना बना लेती है। तो हम पढ़ेंगे, देखो ये किस तरह से ये बनती है, इसका पूरा अपन डिटेल से लेंगे। तो इनकी उत्पत्ति आपको यह ध्यान रखना है कि कोशिका द्रव्य में जो संरचना आधार कणिका, वो आधार कणिका का निर्माण कौन करता है, तारक काय करता है। तारक काय के जो तारक केंद्र होते हैं ना, वो करते हैं। अब देखो ये निश्चित बात है, जिनमें तारक काय नहीं पाया जाएगा तो उनमें तो होगा ही नहीं है, cilia और flagella बनेंगे नहीं। तो तारकाय देखो उच्च वर्ग के पौधों में तो नहीं पाए जाते हैं, इसलिए देखो इनमें आवृतबीजी में इनमें नहीं है ये cilia flagella. तारकाय वो निम्न किस्म के पौधों में पाए जा रहे थे, हमने पढ़ा था कि ये शैवाल, कवक, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, आवृतबीजी के अंदर तारकाय पाया जाता है, इसलिए वहाँ पर देखो ये cilia और flagella बन चुके हैं। और हमने ये भी कहा था कि <clears throat> तारकाय है वो जंतुओं में नहीं पाए जाते, इसलिए <clears throat> वहाँ पर ये संरचना नहीं बन रही है। देखो जो उच्च वर्ग के जंतु है ना, उनके अंदर ये नहीं पाए जाते हैं, और जो उच्च वर्ग के पौधे होते हैं उनमें भी तारकाय नहीं पाया जाता है, इसलिए जो आवृतबीजी पौधे हैं उनमें cilia और flagella नहीं बने। कारण क्या है, क्यों नहीं बने? क्योंकि तारकाय एब्सेंट है। कारण क्या है इसका? तारकाय का एब्सेंट होना। तो ये स्थिति है। अब अपन देख लेते हैं कि जो cilia और flagella है उसमें डिफरेंस क्या है। तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। देखो यानी हम कहेंगे पक्ष्माभ व कसाब में अंतर, तो ये पढ़ लेते हैं। तो एक तरफ हम ले लेते हैं यहाँ पर cilia, जिसको हम कह रहे हैं पक्ष्माभ, और दूसरी तरफ ले लेते हैं हम कस, यहाँ पर flagella, जिसको हम कह रहे हैं, हिंदी में कह रहे हैं कसाब। तो इस तरह से हम इन दोनों को देख लेते हैं।
तो एक बार इनको पेज को हम डिवाइडेशन कर लेते हैं, फिर इसके बारे में संरचना को देखते हैं। तो देखो पहला अंतर देखते हैं, ये जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया था, देखो ये पैरामीशियम का उदाहरण याद रखो आप, ये पैरामीशियम का उदाहरण याद रखोगे और इसका आप इसका आप उदाहरण रखो यूग्लिना को, तो ये एक यूग्लिना है। तो देखो इसको उदाहरण देखो, ये अधिक संख्या में होते हैं, पहला अंतर यही है, ये अधिक संख्या में मतलब हजारों में होते हैं, ये हजारों में होते हैं। और इसका अंतर क्या हो गया, ये बहुत ही कम संख्या में होते हैं, एक या दो, ठीक है, या जैसे चार मिल जाते हैं, एक दो या चार मिलते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होते हैं ये। दूसरा, इनकी लंबाई कम लंबाई के होते हैं ये, इनकी लंबाई कैसी होती है, कम लंबाई, जबकि इनकी लंबाई है वो अधिक होती है। दिख रहा है आपको, देखो इनकी लंबाई बहुत ज़्यादा है जबकि इनकी लंबाई है वो थोड़ी कम है। तीसरा फर्क क्या हो सकता है इसमें, देखो ये सेल के चारों ओर पाए जाते हैं, जबकि ये कहाँ पर है, एक किनारे पर है, एक सिरे पर ही तो है। ये सेल के चारों ओर पाए जाते हैं, जबकि ये क्या होता है, ये सेल के एक सिरे पर पाए जाते हैं, एक सिरे पर पाए जाते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट देख लेते हैं अपन, चौथा इसका फर्क क्या है। देखो ये जब हिलते हैं ना तो जो हमारे घड़ी का पेंडुलम होता है ना, आपने देखा होगा घड़ी का पेंडुलम किस तरह से गति करता है, तो हम, ये हम कह सकते हैं कि ये जो घड़ी के पेंडुलम, घड़ी के पेंडुलम के समान गति करते हैं। पेंडुलम जैसे हमारी घड़ी है तो उसके अंदर एक इस तरह का पेंडुलम लटका होता है, तो वो एक बार तो इधर आता है, एक बार इधर जाता है, तो मतलब इस तरह से एक, एक बार दाएं, एक बार बाएं, एक बार दाएं, एक बार बाएं, इस तरह से गति करते हैं पेंडुलम की तरह, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, तो ये पेंडुलम की तरह गति करते हैं। जबकि इनमें जो गति होती है ना वो लहर के समान होती है, लहर के समान, जैसे पानी में लहर चलती है ना, या हम कह सकते हैं एक तरंग के समान, तरंगीय गति, तरंगीय गति, इनमें तरंगीय गति होती है। इस तरह से देखो लहर के समान इस तरह की गति होती है इनके अंदर।
तो इनमें पेंडुलम की गति होती है, इनमें लहर के समान या तरंगीय गति होती है। नेक्स्ट देखो, सभी जो cilia होते हैं एक साथ गति करता है, गति करते हैं। देखो ये जो जितने भी cilia हैं ना वो सारे साथ में गति करते हैं और एक ही दिशा के अंदर गति करते हैं, एक साथ गति करते हैं। लेकिन अगर इसमें एक से ज़्यादा flagella है तो वो साथ गति नहीं करेंगे, एक अलग करेगा तो दूसरा अलग करेगा। तो इसमें हम ये कह सकते हैं कि प्रत्येक जो flagella है वो स्वतंत्र रूप से गति करते हैं, स्वतंत्र रूप से गति करते हैं। देखो नेक्स्ट अपन देख लेते हैं, ये सभी एक समान होते हैं, एक समान होते हैं। देखो सभी प्रकार के जो cilia होते हैं वो बिल्कुल एक समान होते हैं, लेकिन ये जो flagella होते हैं, flagella flagella दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। उसमें दो प्रकार के में देखो, एक तो होगा वीपलेस, वीपलेस, और दूसरा होगा, पहला तो होगा वीपलेस और दूसरा होगा टिन सेल प्रकार। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, टिन सेल प्रकार। तो अब इन दोनों के बारे में और बता देता हूँ मैं आपको। ये दो प्रकार के होंगे, वी प्लेस और टिन सेल प्रकार के। ये जो वी प्लेस होता है, वी प्लेस, इसको हम कहते हैं विप, विपलेस। तो इसमें होगा क्या कि जैसे बिल्कुल ये चाबुक की तरह होता है, मतलब इस flagella पर, इस flagella पर जो पार्श्व रोम होते हैं, साइड में जो रोम पाए जाते हैं वो अनुपस्थित होते हैं, पार्श्व रोम अनुपस्थित रहते हैं। मतलब ये बिल्कुल ऐसे चिकना रहेगा ये चाबुक की तरह, तो ये वीप लेस रहेगा, वीप नहीं पाए जाएंगे, उन पार्श्व रोम इस पर नहीं पाया जाएगा, ये चाबुक की तरह रहेगा, चाबुक की तरह होता है ये। जबकि जो दूसरा होता है ना, जिसको अपन टिन सेल कहते हैं, तो टिन सेल में क्या होता है कि ये इसके साइड में इस तरह से पार्श्व रोम और पाए जाते हैं, ये, ये देखो। तो ये हम कह सकते हैं कि इस पर पार्श्व, इस पर क्या होता है, टिन सेल में ये जो पार्श्व में रोम पाए जाते हैं, तो इसके अंदर पार्श्व रोम उपस्थित रहते हैं। ये देखो, ये इसके अंदर पाया जा रहा है। तो ये जो ये पार्श्व रोम होते हैं, ये मतलब जीव को आगे की तरफ आगे अग्रसर करते हैं, अग्रसर करने में सहायक है, करने में सहायक होते हैं। तो जीव जब ये गति करते हैं तो जीव आगे की तरफ बढ़ता है, तेजी से आगे की ओर बढ़ता है। तो ये हमने आज इसमें कुछ फर्क देखे थे, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अपन इसकी संरचना पढ़ेंगे। देखो एक चीज़ और बता देता हूँ, देखो इसमें हम कह रहे हैं कि तरंगी गति हो रही है इसके अंदर। अब ये तरंग, जैसे मान लीजिए ये कोई जीव है, ये, ये जीव है, जैसे यूग्लिना है, इसमें तरंगी गति हो रही है। तो ये जो तरंग है ये जब आधार से शीर्ष की तरफ से होती है, आधार से शीर्ष, यानी यहाँ से आधार से फिर ऐसे शीर्ष की तरफ जा रही है, तो इससे जो कोशिका है ना वो आगे चलती है या आगे बढ़ती है, ठीक है। लेकिन अगर ये तरंग है वो शीर्ष से आधार की तरफ जा रही है, यहाँ शुरू हो रही है फिर आधार की तरफ जा रही है, तो ये सेल को पानी की तरफ खींचती है, तो वो सेल कहाँ चली जाती है, पानी की तरफ घुस जाती है। और बाहर आना है तो वो आधार से शीर्ष की तरफ वो तरंग चलेगी, तो यहाँ से आएगी तो वो कोशिका बाहर चली जाएगी। और जब ये तरंग सिर से आधार की तरफ आएगी तो वहाँ ये पानी की तरफ ये कोशिका खींचती चली जाएगी। तो इस वीडियो में हमने केवल पक्ष्माभ और कशाभ के बारे में एक सिंपल चर्चा की है और पक्ष्माभ और कशाभ के जो अंतर है, डिफरेंस है, इस डिफरेंस के बारे में चर्चा की है। तो आपके ये समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से ये आप इसको लिख लेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इनकी संरचना को देखेंगे।